नमस्का दोस्तों आज की इस वीडियों बात करने वाले हम BASF कंपनी के Exponus Insecticide के उपर तो फुल वीडियो में डीटेल में बात करेंगे कि क्या क्या इसके रिजल्ट हैं, कितने कब पड़ेगा, क्या डोज रहता है और कब-कब इसका पिछिड़काओ कर सकते हैं काफी जादा costly product है और मातरा डोज भी है, काफी कम रहता है इसका तो डबबा भी काफी अच्छा है तो हलाकि इसकी वीडियो में अगली साल तक बनाने वाला था पर बहुत सारे दोस्तों के comment section में बॉक्स में कमेंट्स आये हैं कि इसके उपर वीडियो लाई जाए काफी लंबे समय से आ रहे हैं दो-तीन महीने से तो मैंने भी इसको लगबग तीन महीने पहले इस्तेमाल किया था तो बात कर लेते हैं इसकी पहले तो डबबे के अन्बॉक्सिंग की दोस्तों अफम पनाया है काफी बडबा बनाया है मैंने चोटी पैकिंग लिए आको 17 ग्राम के शबसे चोटी पैकिंग आती यह जिसमें टैग प्राइज आपका 1100 उपयर रहते हैं इसे में पर फ्रोंड डिखान शोड़ के शेटी है रहती कि क्या किया करता है किया केौच में इसके इवर्शECक्षक्षाइँ इसको सिद्ध में औरक है की काफिज ऐसा दीन है पर चटा सा गांग हुति है डबू छोटा सा भी बड़ा रिजल्ट देखने को मिलता है यानि चोटी सी गोली जो की बड़े-बड़े काम कर लेती है तो इस तरीके से चोटा सा हमारे को डबू मिलता है इसमें जो की 17 ml का है काफी लाइट वेट है पर इसका डबा काफी बड़ा बनाया गया है मुझे लगता कि आज दे कर सबसे महेंगा इंसेक्टिस्अड मुझे यह लगता है कि इतना महेंगा प्रोडक्ट बनाया वो इन ओने और सिल चोटäg सेसे पैकिंग का खरचा किया है मुझे लगता है कि यह क WOW देखिए कि आप अच्छे इत्युक्तिUL शम्यवी और अंदर इसमें दुबारा से पैकिंग के लिए सील दी गई है जिसे कि अंदर कोई में बात करते हैं ऐसके यूज डोसलों वह रहा है, तो दोस्तों मैं वीडियो अगली साल तक लाने वाला था बात कर रहा था पीछे, तो पहले मैं पूरा इस्तेमाल करता हूँ चितरी किस यह सिर्फ दो बार का experience है यूज किया हुआ एक मैंने लगवक तीन महीने पहर इसको यूज किया था और अभी पंदरा दिन पहले इसका दुबारा से इस्तेमाल किया था तो एक तरह का दोस्तों यह contact इन्सेक्टिसाइड है यानि एकदम से के कॉंटेक्ट में आता है जैसी आप स्प्रे करते हो आपको रिजर्ट्स दो चार घंटे के बाद देखना शुरू हो जाते हैं और कंटिन्यू जो है यह आगे को रखते हैं फर्दर जो मैंने अपने खेत में मेरे लगे थे काफी ज्य जादा जो है है बहुत जादा उसमें एकदम से कंट्रोल करता है पर लंबस में थे कंट्रोल नहीं करवाता है और आप आप सोच को क्या नाप कैसे डोज की बात कर लेता हूं तो डोज डलता है तो आपका 16 से लेके 20L का पौंप आता है तो उसमें यह डलता है 2-3 ml मात्र त तो में नाप नहीं था, मैंने सोचा कर लूँगा इसी तरीके से मैनेज, तो मैंने काफी कुछ दिमार्ग से यूज किया और इसके ढपकन को नापा, तस एमल तक कितने में आया, तो इस तरीके से ढपा की चार ढपन जो है, वो दस आमल हो, यानि कि धाई एमल, हम इसको ढ़ा इतना आप इसको इस्तिमाल कर सकते हो एक 17-16 से लेके 20 लिटर के पानी के पंप में है तो उसके बाद मैंने इसका conclusion निकाला कि किस तरीके से बन रहा है जो इसी का धकन आता है 17 ml का जो वहां तक इसके रिंग्स बनते जबंते हैं उपर यह तक यह आपको जादा पता लगेगा इस तरीके से हम इसको डाल देते हैं और इसमें जो दाल रहता है वो हुद में रहते है वह आपका टेक्निकल Do Lauds तरीके से इसको भी का गारे लिदे ताकर नुज्विव तार्जटे मैं नयुको यह यह वीर्व दले सके यहां बहुत ही कम रहता है आपके 16 लिके 20 लिटर पानी के लिए तो इसमें हम जो है स्टिकर का इस्तमाल जरूर करेंगे क्योंकि इतना महल प्रोड़क्त है और स्टिकर की जरूर पड़ेगी और इसको अच्छे तरीके से मिला लेंगी डकन को भी दोलूंगा क्योंकि टॉल लेगा सारा धाई से ढ़मी हम अगर इसमें फसा रह गेगा चार हो तरफ तो एक एमल जो इसको मैं लाना भूल गया, तो अब इसी से काम चला रहा हूं, ना तोल के, और अच्छे तरीके से इसको मिला देंगे, तो दोस्तो बात करता हूं इसके आगे, कि आपको कैसे इसके रिजल्ट्स मिलते हैं, तो यह contact में आता है, दोस्तो आपका, contact insecticide में, तो एकदम से जो जो रिकमेंड किया जाता है फसलों में, वो मेर्च की फसल में, कंपनी की तरफ से रिकमेंड किया जाता है, और सोयबीन, जो आपकी डाले अररर हो गया राता है, उन पे आप इसका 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 इसको रिकमेंड किया गया है, पर मैं इसका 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 इस 550,000 से 7-7 तक बिल्कुल अगर आपको फसाल में भारी मातर हमें बहुत जादा कि जैसे आपको पते है कि जो मार्च अप्रेल मैं का महीना रहते है उस वक गेहूं पकने वाला होता है उस दारवन आपकी फसाल में भारी पकन होता है ढहiała कि दू दूसरा अभी आने वाला है समय, जैसी बरसात खतम होती है दूस्तों, उसके बाद भारी एफेट्स वगरा, थ्रीप्स वगरा और जो सुन्डिया लगती है वो भारी महत्रे में आती है, क्योंकि यह सीजन रहता है, ब्रेडिंग सीजन होता है, बहुत ज्यादा मौत्स वगर और भी जो है, ग्राम पॉंड बोर हो गया, बहुत सारे किट्स आते हैं, जिन पर यह कंट्रोल कर लेता है, पर जो आपके किट, फूट, अंदर रहेंगे, उनको कंट्रोल नहीं करेगा, क्योंकि यह जो है, कॉन्टेक्ट में आने वाला इंसेक्टिसाइड है, यह उनकी न भूक से मर जाएंगे, कुछ अंदे हो जाएंगे, और वो अपने आप कुछ वक्त में, यह नहीं कि आपने अभी छिड़काओ किया, दो घंटे वा सारे मर जाएंगे, आपको तीन से चार घंटे मेरे पास वीडियो पड़ा दोस्तों, मैंने इसका प्रैक्टिकल भी किया कुछ किट्स के ओपर, तो मैं उनको लगवग जो पांच से चे गंटे अब्जॉर्ब किया, उसके बाहर जाके उमरे, उनको कुछ पाता नहीं लगा, और राउंड भाई राउंड गूमते रहे एक जगा पे, उनको पाता ही नहीं चल रहा था कि कहा जाना है, क्या करना है, हमें कहां घूमना है, तो उस तरीके से भी, मैंने इसका एक्सपरिमेंट किया था, आपको वीडियो चाहिए होगा, तो मैं उसको डाल दूँगा, सौर्स में, तो दोस्तो यह रहा हमारा BASF का एक्सपोनस, जिसका इस्तेमाल आप अपनी फसल में जीवन जो लाइश साइक टेक प्राइज में है, पर आपको मार्केट में होगता है, हजार उपर में मिल जाए, इतना गर इसकी कोश्ट रहती है, काफी ज़्यादा मेंगा, इनसेक्टिस साइड है, और इसके बेटर रिजल्ट्स के लिए दोस्तों, आप इसका जो है छिड़का, वो सुबे के समय ओ एक्टिस साइड है, सिस्टेम एक नहीं है, लंबा टाइम काम नहीं करेगा, तो कम से कम बारा घंटे या चौबिस घंटे बेटर रिजल्ट्स के लिए ध्यान रखें कि आगे बारिस ना हो, और बैने से मात्र दो बार इस्तिमाल किया है, तो मेरे दोनों बार जो है बारिस और रहता है तो कमेंड बाक्स में जरूर लिखें